जय हिंद दोस्तों, मैं प्रशांत वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel HotspotLearning पे। आज हम जो टॉपिक स्टडी करेंगे वो हेडर, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। कोई भी ऐसा पेपर नहीं मिलेगा digital electronics का जिसमें adder ना पूछा गया हो। इसके पहले वाले वीडियो हम k-map तक चर्चा कर चुके थे, जो कि फोर वेरिएबल k-map हम बता चुके हैं। इसमें हम देखेंगे adder. जैसा कि adder से आप सभी को पता चल रहा होगा कुछ के किस बात की बात कर रहा है, एडिशन की बात है, यानी जोड़ने की बात हो रही है इसमें। इसमें आएगा क्या, जोड़ना। और ये दो प्रकार के होते हैं, एक हमारा होता है half adder and full adder. तो half adder क्या होता है, पहले हम इसका half adder की बात कर लेते हैं। तो half adder की बात अगर किया जाए तो इसमें जो इनपुट होते हैं वो हमारे कितने होते हैं, दो इनपुट होते हैं। कौन कौन से, कोई भी दो इनपुट ले सकते हैं, ए एंड बी, कोई भी आप दो इनपुट ले सकते हैं। ये half adder की बात है। और full adder में वही क्या होता है, इनपुट हमारे होते हैं एक से दो से अधिक। full adder इनपुट क्या होते हैं, दो से अधिक, यानी तीन इनपुट। कौन कौन से, ए बी एंड सी, ये तीन इनपुट हमारे full adder में होते हैं। आउटपुट की अगर बात की जाए इनमें, तो आउटपुट हमारा जो होता है half adder में वो भी दो आउटपुट होता है। कौन कौन से, sum and carry, sum and carry. और जो full adder होता है इसमें भी आउटपुट हमारा कितना होता है, दो ही होते हैं, सम एंड कैरी, ये दोनों दोनों में सेम होता है। अब यहाँ समझ लेते हैं सम एंड कैरी क्या होता है। मानो हम वन प्लस वन कर रहे हैं, यहाँ पे वन प्लस वन कर रहे हैं, तो वन प्लस वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। और टू आपको पता है जो adder होता है बाइनरी एडिशन यहाँ पे बात किया जाएगा। ये जो adder है ना, ये बाइनरी एडिशन करता है, बाइनरी एडिशन। तो यहाँ पे वन प्लस वन क्या होगा, टू होता। तो टू तो बाइनरी में है नहीं, क्योंकि बाइनरी जो आता है वन एंड जीरो आता है, ये आपको पिछले वीडियो में बता चुके हैं आप लोगों को। तो यहाँ पे क्या आएगा, टू का हम बाइनरी कोड कन्वर्ट करेंगे तो क्या आएगा हमारा, eight zero zero one zero आएगा। ये बाइनरी कोड हमारा टू क्या होगा, जीरो जीरो वन जीरो हो जाएगा। तो इसमें क्या कहते हैं, ये देखो इधर के जीरो तो हम छोड़ देते हैं, इन जीरो को कोई मतलब नहीं होता, तो इनको हम खत्म कर देंगे। बचेगा क्या, वन एंड जीरो। तो वन एंड जीरो हो जाएगा किसका, वन प्लस वन का एडिशन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन प्लस वन का एडिशन क्या हो जाएगा हमारा, वन एंड जीरो। तो इसमें लिखते क्या है, जीरो लिखते हैं उसका सम में, तो जीरो आएगा, सम हो जाएगा, ये सी एम सम हो जाएगा। और जो वन होगा हमारा कैरी हो जाएगा, कैरी हो जाएगा। तो ये हमारा वो सम एंड कैरी होता है। उसी प्रकार इसमें भी हम ले लेते हैं, जैसे one plus one plus one करना है, तीनों को वन वन जोड़ना है, तो one plus one plus one करने पे क्या आता है हमारा, वन कैरी आ जाता है और वन सम आ जाता है। ये हमारा कैरी हो जाएगा और हमारा एक सम आ जाएगा। एक कैरी आता कहाँ, तो one plus one plus one कितना हो जाएगा हमारा, थ्री हो जाएगा। थ्री का बाइनरी नंबर अगर दिखा जाए, ये तो बी सी डी कोड हो गया हमारा।
जो हमारा बी सी डी कोड हो गया, क्योंकि थ्री उसी में आता है। यहाँ अगर इसका बाइनरी कन्वर्ट किया है तो बाइनरी क्या आ जाएगा हमारा, जीरो जीरो वन वन आ जाएगा। तो यहाँ पे लास्ट के दो डिजिट ले लेंगे हम, क्योंकि इधर जीरो है, जीरो हम इधर को छोड़ देते हैं, जो लेफ्ट साइड जीरो होते हैं उनको छोड़ देते हैं, जो राइट साइड जीरो उनको इंक्लूड करते हैं। तो यहाँ पे वो क्या हमारा वन वन आ जाएगा। तो इसमें एक वन हमारा हो जाएगा क्या, सम हो जाएगा, और एक हमारा वन हो जाएगा कैरी। तो ये हमारा हो जाता है सम एंड कैरी। सम क्या होता है, जो उसका रिजल्टेड आंसर आता है, और जो एक बच जाता है वो हमारा कैरी में चला जाता है। तो सम और कैरी होता है। अब देखते हैं half adder के बारे में पूरी तरह जानकारी लेते हैं। जैसे कि तुम्हें पता है आप सभी को कि half adder में केवल दो ही इनपुट लिए जाते हैं। तो दो इनपुट अगर होंगे, दो इनपुट, तो उसके लिए जो पॉसिबिलिटी बनेंगी वो कितनी बनेंगी, चार बनेंगी। टू की पावर एन होता है तो टू की पावर टू हो जाएगी, कितने बनेंगे, चार बनेंगी। कौन कौन से, zero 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 one one zero and one one, ये चार संभावना उसकी बनेंगी। तो इसके लिए हम ट्रूथ टेबल अगर देखा जाए, ट्रूथ टेबल, तो ट्रूथ टेबल क्या हो जाएगा, हमारा इनपुट हो जाएगा ए एंड बी, ये हमारे क्या हो जाएंगे, इनपुट हो जाएंगे। और आउटपुट हमारा क्या आ जाएगा, सम एंड कैरी। इनपुट में दो टर्मिनल सॉरी दो हो गए, वन ए एंड बी, तो इसमें इनपुट कितने आते हैं, दो आते हैं। आउटपुट कितने आते हैं, दो। दो कौन कौन से, सम एंड कैरी आते हैं। और इनपुट क्या है, ए एंड बी। तो इसकी जो संभावना होंगे तो पहले एक बार हम दोनों को जीरो जीरो कर सकते हैं, फिर दूसरी बार हम ए को जीरो और बी को वन कर सकते हैं, तीसरी बार हम ए को वन कर सकते हैं, बी को जीरो कर सकते हैं, या फिर दोनों को वन वन कर सकते हैं। ये तो इसकी संभावना हो गई। अब इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो क्या आएगा, तो जीरो जीरो को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, सम हमारा जीरो आएगा, कैरी क्या आएगा, जीरो आएगा, ठीक, सम सम जीरो आएगा, कैरी हमारा जीरो आएगा, दोनों को जीरो ही रखेंगे। फिर उसके बाद जीरो वन, जीरो वन जब करेंगे तो क्या आता है, जीरो प्लस वन हमारा वन आता, कोई कैरी नहीं आती, तो हमारा क्या हो जाएगा, सम वन हो जाएगा, कैरी जीरो आएगा। फिर next one plus zero, sum one आता है, कैरी कोई नहीं आता, तो सम वन हो जाएगा, कैरी हमारा जीरो हो जाएगा। लेकिन वन प्लस वन करेंगे तो क्या आएगा हमारा, वन प्लस वन करेंगे तो सम हमारा क्या है, जीरो आएगा और कैरी हमारा वन आएगा। क्यों, क्योंकि यहाँ पे आपको बताया वन प्लस वन करने के वन जीरो आता है, तो सम हमारा क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, और कैरी हमारा वन आ जाता है। तो half adder का ट्रूथ टेबल कुछ इस प्रकार बनता है, ए बी इनपुट होगा और आउटपुट में हमें सम एंड कैरी मिलेगा। आउटपुट में सम क्या क्या आता है आप इसको ऐड करके देख सकते हैं। कैरी जो आएगा उसमें वन कैरी में कर देंगे, जो सम आएगा उसमें सम में हम वन फिल कर देंगे। अब ये तो रहा है ट्रूथ टेबल। अब इसका अगर देखा जाए बुलियन फंक्शन निकालने के लिए, तो बुलियन फंक्शन क्या किया जाए, सम के लिए अलग निकाला जाता है बुलियन फंक्शन, सम के लिए अलग बुलियन फंक्शन और कैरी के लिए अलग निकाला जाता है। तो वो भी हम इसी टाइम देख लेते हैं। half adder की बात हो रही है तो देखो जहाँ पे सम वन वन है उसका हम देखेंगे। पहला हमारा वन कहाँ पे, यहाँ पे मिलता है, दूसरा वन हमारा यहाँ पे मिलता है। तो वन पे हम इसको ए जो ए यहाँ पे क्या लिखा है जीरो जीरो है, तो ए को हम यहाँ ए बार लिख सकते हैं ना, जहाँ जीरो होता है उसे बार यानी उसका कॉम्प्लीमेंट्री होता है तो बार लिख सकते हैं। उसी प्रकार यहाँ पे क्या है, ए बार हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा और ये बी बार हो जाएगा, जहाँ पे जीरो वहाँ पे बार लग जाता है, और ये दोनों ए बी हो जाएंगे, ठीक। तो देखो सम में पहला वन कहाँ मिलता है हमारा, इस वाले रो में हमारा पहला वन मिलता है। तो इसमें क्या क्या है, A bar B, A bar B plus पहला तो हमारा ए बार बी पे वन मिला है, दूसरा हमारा किस पे मिला है, दूसरा मिला है ए बी बार। देखो दूसरा हमारा इस वाले रो में मिला है, तो ये दूसरा हमारा क्या आ जाएगा, A B bar plus A B bar. ये तो सम का हो जाएगा बुलियन एक्सप्रेशन या बुलियन फंक्शन, ये ट्रूथ टेबल के हिसाब से हम निकाल सकते हैं। अब कैरी देखो, और तो कहीं वन जीरो, तो कैरी कहाँ पे हमें वन मिला है, कैरी हमें वहाँ पे वन यहाँ पे मिला है, तो इसका फंक्शन क्या हमारा ए बी हो जाएगा, इसका फंक्शन क्या हमारा आ जाएगा ए बी। तो कैरी के लिए जो फंक्शन आता है क्या आता है, ए बी आता है। जो सम के लिए फंक्शन आता है A bar B plus A B bar आता है। तो ये अगर आप ध्यान से पढ़े होंगे तो कुछ जो हमारा एक्सॉर गेट होता है उसका ए एक्सॉर बी उसका जो एक्सप्रेशन किया जाता है, यानी जो उसको खोला जाता है तो क्या आता है, ए बार बी आता है प्लस बी बार ए आता है। तो कुल मिला के वही तो हमारा यहाँ पे लिखा गया है, बी बार ए यानी कि पहले ए बी कर दिया गया है तो वही हमारा यहाँ पे लिखा। तो कुल मिला के सम गेट जो होता है वो एक्सॉर गेट की भांति काम करता है। जो सम टू इनपुट यानी half adder में जो सम आंसर हमें प्राप्त होता है वो एज ए एक्सॉर गेट काम करता है। I hope यहाँ तक half adder आपको समझ में आ गया कि जो सम होता है एक्सॉर गेट होता है, जो कैरी होता है वो हमारा क्या होता है, एंड गेट होता है, क्योंकि यहाँ मल्टीप्लिकेशन किया गया है एंड गेट। तो हमारा कैरी कौन सा गेट होता है, एंड गेट होता है। जो सम आता है वो एक्सॉर गेट आता है। अब हम इसका देखते हैं gate diagram half half adder का। दोस्तों आप अभी half adder का सम और कैरी का इक्वेशन देखे हैं। सम क्या था, A bar B and A B bar, जो कि एक्सॉर गेट की तरह काम करता है। यहाँ पे लिख देखते हैं एक्सॉर गेट, और उसके बाद जो कैरी आता है वो हमारा आता है क्या, एंड गेट की तरह, क्योंकि ए इंटू बी आता है, क्या हो जाता है हमारा एंड गेट, एंड गेट। अब इसका gate daigram बनाने के लिए हम सबसे पहले क्या लेंगे, एक एक्सॉर गेट ले सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन हमारा एक्सॉर गेट का है। अगर नहीं एक्सॉर गेट ले सकते हैं तो आप जैसे इसमें दिया गया है उस हिसाब से कर सकते हैं। तो देखो वेरिएबल कितने हैं, दो वेरिएबल हैं, क्या ए और बी है। तो हम सबसे पहले क्या लेते हैं, ए ले लेते हैं और दूसरा बी ले लेते हैं। तो देखो यहाँ पे ए बार भी जरूरत है, यानी कि एक not gate हमें लगाना पड़ेगा ए से, तो हमारा ए का ए टर्मिनल हो गया। ए बार हमें जरूरत, तो वहाँ पे हमें एक not gate लगाएंगे, यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, एक ए बार मिल जाएगा। यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, ए बार, क्योंकि ये नॉट लगा है, ए जो आएगा उसका उल्टा कर देगा, ए वन देंगे तो जीरो आएगा, जीरो देंगे तो वन आएगा। उसी प्रकार बी के साथ भी हम ऐसे करेंगे, बी दिया है, बी बार हमें ज़रूरत है तो बी बार हम यहाँ पे लगा देंगे, तो ये हमारा हो जाएगा बी बार। और उसके बाद देखेंगे यहाँ पे ए बार इंटू बी दिया है, यानी कि इंटू जहाँ लगा वहाँ पे क्या कौन सा गेट लगेगा, एंड गेट। जहाँ पे भी मल्टीप्लाई काम किया गया वहाँ पे एंड गेट लगेगा। तो कौन कौन सा, ए बार एंड बी दिया गया है। तो ए बार वाला टर्मिनल तो हमारा ये वाला है, तो यहाँ से हम लेंगे ए बार, ए बार को हम कुछ इस प्रकार लेकर जाएंगे और उसके बाद क्या हमें चाहिए, बी चाहिए, तो बी हमारा ये वाला टर्मिनल है, तो यहाँ से बी ले जाएंगे। और इसको किस गेट पे देना है इनपुट, एंड गेट पे, क्योंकि दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो हमारा यहाँ पे क्या मिल जाएगा, ए बार बी मिल जाएगा। तो ये तो हो गया हमारा। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा क्या, ए बी बार, तो ए तो हमारा यहाँ मिल जाएगा, इस प्रकार कुछ ए हमारा यहाँ मिल जाएगा, और दूसरा बी बार हमारा यहाँ मिल जाएगा। ये वाला टर्मिनल जो हमारा है ये बी बार का है, तो यहाँ से फिर इसको हम एंड गेट पे निकाल देंगे।
तो देखो यहाँ पे हमारा क्या मिल गया, ए बी बार, ये दोनों हमारा आउटपुट में मिल गया। अब इन दोनों को क्या किया गया, बीच में ऐड किया गया। ऐड करने का मतलब और गेट का यूज किया गया है। तो इन दोनों का जो आउटपुट आएगा हम एक और गेट से आर गेट पे इनपुट कर देंगे। तो हमारा यहाँ फाइनल में जो आंसर आएगा हमारा वो आ जाएगा ए बार बी, देखो एक इनपुट हमारा ये हो गया प्लस ए बी बार। तो किसका इक्वेशन हमारा आया है, सम का इक्वेशन आया है। ये कौन सा है, सम का इक्वेशन आया। सम में आप देख सकते हैं ए बार बी तो ए बी बार आया गया है, जो कि अभी ट्रूथ टेबल से इधर हम प्रूव कर चुके हैं। इस वाले ट्रूथ टेबल से हम इसको प्रूव कर दिए। यहाँ पे एक्स और गेट की तरह काम कर रहा है ये। अब नेक्स्ट हमारा यहाँ तो सम का हम निकाल लिए और उसके बाद हमें कैरी निकालना। कैरी हमारा क्या है, ए बी है, तो ए हमारा ये वाला है और दूसरा बी हमारा ये वाला है। तो बी हम यहाँ से ये वाला ले लेते हैं, बी हमारा ये वाला है। अब दोनों को मल्टीप्लाई किएगा तो दोनों सीधे हम एक एंड गेट से इनपुट कर देंगे और इसका आउटपुट जो हमारा आएगा ये आएगा ए इंटू बी। तो ये किस चीज़ का हो जाएगा हमारा कैरी। तो ये रहा कैरी का इक्वेशन। किस कैरी का, half adder कैरी इक्वेशन था। सम का इक्वेशन क्या था। अब यहाँ पे एक सर्किट और भी आप बना सकते हैं। जैसे ये हमारा जो दिया गया है ये आपको पता है एक्सॉर गेट है, तो सीधे एक एक्सॉर गेट लो। एक्सॉर गेट कुछ इस प्रकार हमारा होता है। ये हमारा एक्सॉर गेट है, इस पर दोनों इनपुट कीजिए ए एंड बी। ये हमारा क्या ए हो गया और ये बी हो गया। तो इसका आपको जो पता है वो आउटपुट क्या है, ए बार बी आएगा प्लस ए बी बार आएगा। ये आउटपुट आप आएगा आपको जो कि एक्सॉर गेट में आपको पता बताया जा चुका है। और उसके बाद ये तो हमारा हो जाएगा सम का, ये हमारा हो जाएगा सम का। आप ये भी gate daigram बना सकते हैं। उसके बाद हमारा क्या कैरी की चाहिए, कैरी हमें क्या देना है, ए इंटू बी। तो ए इंटू बी यहीं से लो और एक एंड गेट पे इनपुट करो और उसके बाद हमें आउटपुट में मिल जाएगा ए इंटू बी। अब ये किस चीज़ का हो जाएगा, कैरी का हो जाएगा। तो आप ये भी gate daigram बना सकते हैं और ये भी बना सकते हैं, जो आपको इजी लगे वो आप बना सकते हैं। पेपर में जरूर पूछा जाए क्वेश्चन, लगभग हर एक क्वेश्चन में हर एक पेपर में इसको पूछा गया है। ये तो था half adder. I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। अब इसका हम k-map सिंप्लीफिकेशन देख लेते हैं। K map simplification half adder का क्या होता है। तो half adder k-map का दो k-map बनेंगे, एक सम के लिए अलग k-map होता है और कैरी के लिए एक अलग k-map होता है। तो हम दोनों को यहाँ पे आपको बताने की कोशिश करेंगे। तो पहला सम के लिए k-map क्या होता है, पहले हम इक्वेशन लिखेंगे, इक्वेशन के हिसाब से इसका k-map बनाएंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि इसमें जो वेरिएबल है वो टू वेरिएबल है, तो जो हमारा k-map बनेगा वो फोर सेल का k-map, k-map बनेगा। तो सम का इक्वेशन पहले लिखते हैं। सम का इक्वेशन क्या है, ए बार बी हमारा, A bar B plus A B bar है, ये सम का इक्वेशन है। और कैरी का इक्वेशन हमारा क्या है, ए बी है। तो आपको वेरिएबल यहाँ देखने से पता चल रहा है कि हमारा टू वेरिएबल है, तो इसका जो k-map बनेगा वो कुछ इस प्रकार टू वेरिएबल का बनेगा, यानी फोर सेल का हमारा k-map बनेगा। यहाँ पे हम लिख सकते हैं ए और हम लिख सकते हैं बी। यहाँ पे हमारा क्या ए बार आ जाएगा, ए ए आ जाएगा, यहाँ पे बी बार आ जाएगा एंड ए बी आ जाएगा। I hope समझ में रहे, समझ रहे होंगे कि ये कैसे आता है। अब उसके बाद इस इक्वेशन के हिसाब से इसमें वैल्यू पुट करेंगे। तो इस इक्वेशन में जो वैल्यू दी गई है वो आप देख सकते हैं। सबसे पहला क्या दिया गया, ए बार बी दिया गया है। तो ए बार तो हमें यहाँ मिल जाएगा और बी हमें कहाँ मिलेगा, यहाँ मिलेगा। तो हमारा वन यहाँ पे आ जाएगा, पहला वन, ठीक। दूसरा हमारा क्या है, ए बी बार है, तो तो ए बी बार हमारा क्या मिलेगा, ए तो यहाँ मिल जाएगा और बी बार हमें यहाँ मिल जाएगा, ए बी बार हमें यहाँ मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं इसमें जो पेयरिंग की जाए, इसके अलावा कोई क्वेश्चन है नहीं। अब इसकी पेयरिंग करना है तो पेयर हमारा ये बनेगा, ये हमारा पेयर बनेगा। तो इसका फाइनल आंसर तो इधर को तो ये वन हो जाएगा पूरा, ये हमारा वन हो जाएगा। तो सम के लिए k-map का जो आंसर आएगा वो हमारा आएगा ए बार। ए बार से ये पता चलता है कि जो हम इनपुट इस पर देंगे, मानो ए की वैल्यू हम वन दिए हैं तो आउटपुट में हमारा इतने सर्किट होने के बाद भी आउटपुट हमारा जीरो ही आने वाला है, क्योंकि ए बार पे ही वैल्यू डिपेंड करती है। k-map से हम ये सॉल्व कर चुके हैं, यानी कि ए की वैल्यू हम वन देंगे तो आउटपुट में हमें क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। ये तो था सम के लिए k-map. अब सेकेंड हम बनाएंगे कैरी के लिए k-map. तो कैरी के लिए k-map आपको पता है दो ही वेरिएबल इसमें भी हैं, तो इसमें हम क्या बनाएंगे, ये हमारा दो वेरिएबल के map बन गया, ए एंड बी। आपको समझ में आ रहा है, इसलिए इस पर ज़्यादा टाइम ना देते हुए सीधे हम k-map बनाते हैं। और ये हमारा ए बार हो गया, ए हो गया, इस बी बार हो गया, हमारा ए बी हो गया। और इसमें देखो वैल्यू कहाँ पुट करना है, ए बी हमारा है, ए यहाँ मिल गया और बी भी हमें यहाँ मिल गया, ये हमारी वैल्यू आ जाएगी। तो इसका फाइनल जो k-map आएगा वो भी ए बी ही आएगा, क्योंकि इसमें कोई कॉमन पॉइंट हमें नहीं मिल रहा है। ये हमारा सम का, तो यहाँ पे लिख सकते हैं k-map ऑफ सम क्या आएगा हमारा, ए बार आएगा। और जो हमारा k-map ऑफ कैरी है उसका हमारा क्या आएगा, ए बी आएगा, ए इंटू बी आएगा। तो ये था हमारा half adder. उसके बाद आप देखेंगे full adder, या half adder का लगभग सब कुछ कवर कर चुके हैं इसमें। तो अब नेक्स्ट हम देखने जा रहे हैं full adder. I hope यहाँ half adder समझ में आ गया होगा आपको half adder क्या होता है। सबसे पहले half adder की परिभाषा, half adder केवल दो ही इनपुट लिए जाते हैं। उसके बाद हाफ, half adder के ट्रूथ टेबल, ट्रूथ टेबल में क्या दिया जाता है, ये दो इन, दो इनपुट को ऐड किया जाता है, जो सम आता है उसका अलग ट्रूथ टेबल बनता है, कैरी का अलग ट्रूथ टेबल बनता है। और उसके बाद half adder के gate daigram, जो gate daigram होता है कुछ एक ये होता है एक ये होता है, ये दोनों में से कोई आप बना सकते हैं। उसके बाद इसका k-map, इतना कुछ है half adder और half adder कुछ नहीं। अब नेक्स्ट हम देखते हैं full adder. हम देखते हैं full adder. full adder में क्या इनपुट क्या होते हैं हमारे, तीन इनपुट होते हैं। कौन कौन से, ए बी सी, जो कि इनपुट दे दिए हैं, कोई भी आप ले सकते हैं, X Y Z A B C A to Z, कुछ भी ले सकते हैं, ठीक। ए बी सी हम इनपुट लिए हैं यहाँ पे। और इसका आउटपुट क्या होते हैं, दो आउटपुट होते हैं, जो कि एक कैरी होता है एक सम होता है, इसका आउटपुट होता है। तो अब इसके सबसे पहले हम बात करते हैं इसके ट्रूथ टेबल पे। ट्रूथ टेबल हम देखेंगे तो सबसे पहले इस पर इनपुट कितने हैं, इनपुट हमारे तीन है, इनपुट तीन है, यानी वेरिएबल कितने हैं, तीन है। तो इसमें जो पॉसिबल कॉम्बिनेशन बनेगा वो कितने बनेंगे हमारे, टू की पावर थ्री यानी एट बनेंगे, टू की पावर एन टू की पावर थ्री यानी एट बनेंगे। तो जीरो टू एट हम इसमें लिख लिए, जीरो टू सेवन सॉरी, ये हमारा जीरो का बाइनरी है, वन का है, टू का है, three four five six seven, zero to seven binary हम इसमें लिख लिए ट्रूथ टेबल, ताकि टाइम बच सके, इसलिए हम इसमें पहले से लिख चुके हैं। अब इसमें तीनों को ऐड करेंगे, जब तीनों को जीरो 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 ऐड करेंगे तो क्या आएगा हमारा, जीरो जीरो आएगा, ना तो सम वन आएगा ना तो कैरी वन आएगा, ठीक, ना तो सम आएगा ना तो कैरी आएगा, यानी दोनों को जीरो होगा।
अब zero zero plus zero plus zero plus one करेंगे तो हमारा क्या है, सम वन आएगा, कैरी आए जीरो आएगा, ठीक। फिर वही हाल इसमें होगा, जीरो वन जीरो क्या आएगा हमारा, सम वन आएगा एंड कैरी जीरो आएगा। I hope समझ रहे होंगे एडिशन कैसे होता है। जीरो वन जीरो हम ऐड करेंगे तो वन ही आएगा और कैरी हमारा जीरो आएगा। फिर नेक्स्ट हमारा क्या है, जीरो वन वन, यानी कि वन वन को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, सम हमारा जीरो आएगा, कैरी हमारा वन आएगा, तो सम जीरो कैरी हमारा वन हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, वन जीरो जीरो, तो वन जीरो जीरो करेंगे तो वन हमारा सम आएगा एंड कैरी हमारा जीरो आएगा। फिर वन जीरो वन यानी कि सम हमारा क्या आएगा, वो जीरो आएगा, कैरी हमारा वन आएगा। नेक्स्ट हमारा क्या है, वन वन जीरो, यानी कि वन प्लस वन क्या हमारा ये जीरो सम हो जाएगा और कैरी हमारा वन हो जाएगा, तो ये हमारा जीरो हो जाएगा, कैरी हमारा वन हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा one plus one plus one यानी कि सम वन होगा और कैरी भी हमारा वन होगा, यानी कि सम भी आएगा और कैरी भी आएगा। तो इस प्रकार से हम ये ट्रूथ टेबल कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम देखेंगे इसमें सम का इक्वेशन, कैरी का इक्वेशन, यानी जो ट्रूथ टेबल हमारी बन गई, ट्रूथ टेबल की सहायता से हम इक्वेशन इसमें बनाएंगे। तो सम का इक्वेशन क्या होगा, जहाँ जहाँ पे हमारा वन आएगा उसको हो जाएगा सम के इक्वेशन। तो पहला वन हमें कहाँ मिलता है, ये हमें यहाँ पे एक मिला है, फिर उसी के नीचे एक वन यहाँ पे मिला है, एक वन ये हमारा रहा और एक वन हमारा ये रहा, ये दोनों सम के इक्वेशन है। तो पहले वन में हमारा क्या क्या हाई है, यानी जीरो, ए हमारा जीरो है, बी हमारा जीरो है, सी केवल। तो पहले हमें क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा सम में, और आएगा A bar and B bar, क्योंकि ए हमारा बार हमारा क्या है, जीरो है, ए हमारा zero, A bar B bar and C हमारा एक क्वेश्चन आ जाएगा पहला। दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या आएगा, A bar plus A bar, क्योंकि ए जीरो हमारा तो ए बार हो जाएगा, फिर बी आ जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्या आ जाएगा, C bar, A bar B C bar आ जाएगा। फिर तीसरा इक्वेशन हमारा कहाँ है, ये वाला हमारा इक्वेशन है, इसमें क्या दिया गया है, ए प्लस ए, फिर B bar and C bar, ये तीसरा इक्वेशन हमारा हो जाएगा। फिर चौथा इक्वेशन हमारा कहाँ, ये लास्ट वाला दिया जिसमें तीनों इनपुट हमारे हाई हैं, A bar sorry A B and C, A B and C, ये तो हमारा हो जाएगा सम का इक्वेशन। नेक्स्ट हम देखते हैं कैरी का इक्वेशन। तो आप देखें कैरी हमें कहाँ कहाँ पे हाई दिया गया है, तो एक वन हमारा यहाँ पे मिला कैरी का, नेक्स्ट हमारा यहाँ पे है, नेक्स्ट यहाँ पे, नेक्स्ट यहाँ पे है। तो देखिए हम शुरुआत से देखते हैं यहाँ पे कैरी के इक्वेशन के लिए। तो पहला इक्वेशन हमारे मिलेगा जीरो वन वन, यानी कि हमारा ए बार हो जाएगा, ये हमारा जीरो तो ए बार हो जाएगा, फिर वन क्या है, बी है एंड सी है, फिर नेक्स्ट हमारा प्लस हो जाएगा, प्लस दूसरा इक्वेशन हमें कहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा, जो कि ए हमारा है, बी एंड सी है यहाँ पे, बी बार एंड सी। फिर नेक्स्ट हमें कहाँ मिलेगा, यहाँ पे ये इक्वेशन, तो इसमें क्या है, ए है, बी है, प्लस सी बार है, नेक्स्ट हमारा प्लस ए बी सी आ जाएगा, ए बी सी, ये हमारा कैरी का इक्वेशन हो गया। सम इक्वेशन क्या है हमारा, A bar B bar C plus A bar B C bar plus A B bar C bar plus A B C. Carry का इक्वेशन हमारा क्या आया, A bar B C, A B bar C, A B C bar and A B C. तो हमारा ये इक्वेशन हम निकाल लिए इसके।
तो ध्यान से देखें, जो सम का हमारा है, ये कौन सी इक्वेशन लिखा है, ये लिखा ए एक्स और बी एक्स और सी। तो हमारा ये हो जाएगा ए एक्स और बी एक्स और सी, क्योंकि थ्री इनपुट जब एक्स और गेट का इक्वेशन पढ़ते होंगे तो उसका कुछ इसी प्रकार इक्वेशन हमारा आता है, A bar B bar C, A B C bar, A B bar C bar and A B C. ये हमारा थ्री इक्वेशन एक्स और गेट का है। और नेक्स्ट हमारा नीचे वाला तो हमारा वही जैसा कि सब दिया गया है, कोई गेट हमारा नहीं है। अगर अब इसका gate daigram बनाया जाए, जो हमें ये आउटपुट हमें मिला है सम एंड कैरी, तो गेट बनाने के लिए सबसे पहले इसमें आप एक एक्सॉर गेट बना लीजिए, क्योंकि हम सबसे यही बनाएंगे ए बी एंड सी। ये हमारा एक्सॉर गेट है, तो सम के लिए अलग बनेगा। तो सम के लिए हम क्या करेंगे, सम के लिए हम एक एक्सॉर गेट बना लें। कौन सा XOR, three input XOR gate. तो कोई अंतर नहीं होता उसमें, केवल इनपुट तीन दे दिए जाते हैं उस पर। ये हमारा थ्री इनपुट एक्सॉर गेट हो जाएगा, ए हो जाएगा, बी हो जाएगा एंड सी हो जाएगा। तो यहाँ पे हम ए बी सी को थोड़ा बड़े कर लेते हैं, क्योंकि हमें इसी पे कैरी का भी हमें शो करना पड़ेगा। तो ए बी सी हो गया, तो ए के साथ हम कनेक्ट कर देंगे पहला, क्योंकि आपको पता है एक्सॉर गेट जो हमारा होता है उसका जो आउटपुट आता है वो सम, इसकी सम के बराबर आता है। तो यहाँ पे हमारा इक्वेशन क्या आ जाएगा, A bar B bar C plus A bar B C bar plus A B bar C bar plus A B C. ये हमारा एक्सॉर गेट का इक्वेशन आ गया। नेक्स्ट हम क्या बनाएंगे, कैरी का। तो यहाँ पे देखिए ए बार बी बार और सी बार की ज़रूरत है, तो हम यहाँ पे एक not gate लगा लेंगे। ये not gate हम यहाँ पे लगा लिए ताकि हमें बार मिल सके, यानी कि उसका जो इक्विवेलेंट है ए बार हमें मिल सकते। यहाँ पे हम एक not gate लगा लेंगे सी बी बार के लिए, तो यहाँ पे हम एक बी बार का not gate लगा लिए जहाँ से हमें बी बार मिल जाएगा। और नेक्स्ट हम यहाँ पे एक सी बार के लिए not gate लगा लिए जहाँ से हमें सी बार मिल जाएगा। और तीनों को मल्टीप्लाई किया गया है, तो यहाँ पे हम कौन सा गेट यूज़ करेंगे, एंड गेट यूज़ करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, A bar B C bar. तो ए बार हमें यहाँ से मिल जाएगा, ए बार हमारा हो जाएगा, ए ए बार हो जाएगा, ए बार मिल जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट हमारा क्या है, बी है, तो बी हमारा यहाँ मिल जाएगा, बी हो जाएगा। उसके बाद क्या है, सी है, तो सी हमें यहाँ से मिल जाएगा। तो इन एक तो हमारा हो गया, और उसको एक एंड गेट से निकाल देंगे तो यहाँ पे हमारा क्या मिल जाएगा, ए बार बी सी मिल जाएगा। ठीक, नेक्स्ट कौन सा हमारा, ए बी बार सी। तो हम यहाँ पे गेट का कनेक्शन कर लिए हैं। नेक्स्ट वाले में क्या हमारा है, ए बी बार सी, तो यहाँ हम बी बार ले लिए और सी का इस पे इस एंड गेट पे डाल दिए इनपुट। और फिर हमारा क्या, ए बी सी बार, तो ए यहाँ लिए, बी यहाँ लिए और सी बार इस वाले गेट पे, गेट नंबर तीन, हम इसको नाम कर देते हैं दो तीन चार। तो गेट नंबर चार पे हम क्या दिए, A B C, A B C. तो आउटपुट में हमें क्या मिलेगा यहाँ पे, A bar B C. Next वाले में क्या मिलेगा, A B bar C, A B bar C जो कि नेक्स्ट हमारा है।
उसके बाद क्या मिलेगा? ए बी सी बार, और नेक्स्ट हमारा क्या मिलेगा? ए बी सी। अब देखो इन तीनों को यहाँ मल्टीप्लाई करके हम एंड गेट से तो निकाल लिए। अब नेक्स्ट हमें क्या करना पड़ेगा, इन चारों को एक और गेट से इनपुट कराना पड़ेगा जो कि इन तीन चारों को ऐड करेगा। तो हम यहाँ पे एक और गेट बना लेते हैं, ये हमारा और गेट है, और इन चारों के इनपुट को इसी पे हम इनपुट करा देते हैं। इन चारों का आउटपुट हमारा इस और गेट के इनपुट बन जाएगा और जो फाइनल आंसर मिलेगा वो हमारा इन्हीं चारों का एडिशन मिलेगा। तो जो ये एडिशन हमें मिला है ये हमारा किसका इक्वेशन है, कैरी का इक्वेशन है। ये तो हमारा सम का इक्वेशन तो सीधे एक्सॉर गेट लगा लो। अगर आप एक्सॉर गेट नहीं लगाना चाहते हैं तो आप इस तरह भी यूज कर सकते हैं, जो कि बहुत बड़ा सर्किट बनेगा। तो यहाँ पे सीधे एक्सॉर गेट आप यूज कर सकते हैं। वो half adder था, उसमें छोटी सर्किट बनती थी, इसलिए हम उसमें दोनों विध से आपको समझा दिए हैं। तो इसी तरह आप full adder का भी बना सकते हैं। जैसे ये full adder में एक्सॉर गेट लगाए हैं, यहाँ पे आप इस तरह भी NAND gate sorry AND gate लगा के आप सर्किट बना सकते हैं। और ये हमारा कैरी में कोई चारा नहीं, इसलिए हमें यही करना पड़ेगा, क्योंकि वो किसी पर एक पर्टिकुलर गेट का इक्वेशन हमें नहीं दिया गया है। तो आपको एक मतलब कि कई सारे गेट बना के उस इक्वेशन को सॉल्व करना पड़ेगा। अब इसके बाद हम देखते हैं full adder का k-map. इसको k-map से हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसके आउटपुट के सम एंड कैरी का k-map अलग अलग बनाया जाएगा। अब देखते हैं full adder का k-map. तो k-map के लिए सबसे पहले इक्वेशन हम लिख लिए यहाँ पे सम का कैरी का। सम का इक्वेशन जो था A bar B bar C, A B C bar, A B C and A B bar C bar. और कैरी का हमारा क्या है, A bar B C, A B bar C, A B C and A B C bar. तो हमारा कैरी का इक्वेशन हो गया। तो यहाँ पे k-map हम सम के लिए बनाए, यहाँ k-map हम बनाए हैं कैरी के लिए। तो सबसे पहले हम इस इक्वेशन के हिसाब से इस k-map में हम वैल्यू पुट करेंगे। तो उसके लिए हम क्या, पहले हमारा क्या है A bar B bar C, तो A bar B bar and C हमारा यहाँ पे आ जाएगा वन हमारा, ठीक, ये हमारा सेल हो गया। फिर दूसरा लोकेशन क्या है, A bar B C bar, तो हमारा A bar B C bar यानी कि ये लोकेशन हमारा है, ये वन हमारा यहाँ पे आ जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्या है, A B C, A B and C हमारा वन यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट हमारा क्या है, A B bar C, C bar, तो A B bar and C bar हमारा एक यहाँ पे आ जाएगा। तो अब देखो ये जो k-map के वन पुट किया गया है, इसलिए हर एक सेल में वैल्यू पुट की गई है, इसमें कोई भी पेयर नहीं बनना, कोई भी ग्रुपिंग नहीं हो रही है। आप इसे मतलब डायगोनल में कर नहीं सकते हैं, यानी टेढ़े में कर नहीं सकते, तो इसलिए इसमें कोई भी पेयर या फिर कोई भी ग्रुपिंग नहीं हो सकती। तो इसकी वैल्यू जैसे कि तैसी ही रहेगी, यानी कि जो वैल्यू यहाँ पे है वही वैल्यू यहाँ पे आएगी। इसीलिए एक गेट की जो इक्वेशन होता है, गेट का जो सिंप्लीफिकेशन होता है, वो केवल एक मिनिमाइज करके ही दिया जाता है, उसको हम नहीं परिवर्तित कर सकते हैं, क्योंकि यह ऑलरेडी हमारा क्या है, थ्री इनपुट एक्सॉर गेट है। क्या है, थ्री इनपुट एक्सॉर गेट है। तो एक्सॉर गेट जो हमारा रहेगा वो वैसे के वैसे ही रहेगा। तो इनका जो रजिस्टेंट आएगा, यानी कि जो हमारा इक्विवेलेंट आएगा, वो सम का इक्विवेलेंट वैसे के वैसे ही रह जाएगा। तो इसको हम वैसे के वैसे लिख दे रहे हैं यहाँ पे।
कुछ इस प्रकार A B bar C bar ऐसे कुछ हमारा इसका जो फाइनल आंसर आएगा वो k-map के थ्रू ऐसे ही आएगा, इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया सकता। तो ये तो था K map of sum. Next हमारा आता है k-map ऑफ कैरी, यानी कैरी के लिए k-map हमें बनाना है। तो उसी प्रकार यहाँ पे zero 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 one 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 and one zero, यानी कि A bar B bar value put कर देंगे, इधर ए बी के एंड इधर सी की। अब इसमें हम क्या करेंगे, जो हमारा इक्वेशन दिया गया उसी के हिसाब से इसमें भी वैल्यू पुट करेंगे। तो पहला क्या दिया, A bar B C bar, तो ए बार बी यहाँ आ गया, उसके बाद क्या गया, सी दिया गया, A bar B and C, तो हमारा कहाँ पे आ जाएगा कुछ ये वैल्यू इस वाले सेल में, तो हमारा ये वाला सेल में हो जाएगा वन। नेक्स्ट हमारे क्या दिया गया, ए बी बार सी, तो ए हमारा यहाँ पे मिल जाएगा, ए बी बार यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्या दिया गया, सी दिया गया है, तो वैल्यू कहाँ पे आ जाएगी हमारी, सी यहाँ पे आ जाएगी इस वाले सेल में। फिर उसके बाद क्या ए बी सी दिया गया है, ए बी एंड सी, तो हमारा वैल्यू कहाँ पे आ जाएगी, इसमें आ जाएगी। नेक्स्ट क्या है, A B A B C bar, यानी कि एक वैल्यू हमारी यहाँ पे आ जाएगी, कुछ इस प्रकार आ जाएगी वैल्यू। अब इसकी करेंगे हम लोग ग्रुपिंग। तो इसमें आप देख सकते हैं सबसे बड़ा ग्रुप जो हमारा टू का ही बनने वाला है, क्योंकि इससे ज़्यादा हमारे तीन का हम बना नहीं सकते, चार का बनेगा नहीं तो टू का ही बनेगा। तो एक ग्रुप हमारा ये बन जाएगा, ये पहला ग्रुप अगर हम लें तो एक ग्रुप हमारा ये हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा एक ग्रुप ये हो जाएगा और उसके बाद एक ग्रुप हमारा ये हो जाएगा। ये दो दो के तीन ग्रुप इसमें बनेंगे। आप देख लें सब हर एक ग्रुप में एक जो हमारा सेल है वो फ्री है, यानी कि एक जो बिट है वो फ्री है, एक बिट फ्री होना ज़रूरी है। तो इस प्रकार हमारा ये सही ग्रुपिंग है। अब इसका हम इक्विवेलेंट निकालते हैं, तो वाई से अगर इक्विवेलेंट इसका रिप्रेजेंट किया जाए वाई कैरी से, वाई सी अगर लिख दें यहाँ पे, वाई कैरी हो जाएगा हमारा। तो पहले हम देखें अगर पहला ग्रुप हमारा ये है तो इसके में देखो क्या कॉमन आ रहा है, इधर से तो इन दोनों का हमारा वन हो जाएगा, इसको हम छोड़ देते हैं ऐसे, ठीक। अब इधर हमारा क्या पहला आएगा, हमारा ए बी आएगा, पहला क्या है ए बी आएगा। फिर दूसरा हमारा क्या आ जाएगा, इधर देखते हैं A bar B bar, sorry A bar B and A B में कॉमन क्या हमारा है, इन दोनों में बी कॉमन है, तो इधर से हम ले लेंगे बी, और इन दोनों में क्या आ जाएगा, सी बार आ जाएगा, सॉरी सी आएगा, ये हमारा सी आ जाएगा। फिर उसके बाद सेकंड ग्रुप हमारा ये हो गया। फिर उसके बाद क्या है, थर्ड ग्रुप हमारा, थर्ड ग्रुप ये वाला है, तो थर्ड ग्रुप में क्या हमारा आ जाएगा, इन दोनों में कॉमन पहले देखेंगे, इन दोनों में कॉमन क्या हमारा ए कॉमन है, तो ए आ जाएगा प्लस ए, और इधर से हमारा क्या मिल जाएगा, सी मिल जाएगा। तो फाइनल हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, A B plus B C plus A C, ये हमारा फाइनल आंसर मिल जाएगा। तो किसका है, कैरी का k-map है। तो आप देख सकते हैं कैरी का जो इक्वेशन था कुछ इतना बड़ा था, यानी कि इतना लंबा, उसको हम किसमें कर दिए हैं, A B plus B C plus C A में हो गया है। सी ए ए सी कुछ भी कर सकते हैं, A B plus B C plus C A में कर सकते हैं। ये हमारा कैरी का इक्वेशन, इसको मिनिमाइज करके लिख दिए हैं। तो I hope ये half adder full adder आपको समझ में आया होगा। ये टॉपिक पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए जो हम इस पर लिख के समझाएं तो हम इसका पीडीएफ अपने टेलीग्राम टेलीग्राम चैनल पे डाल देंगे, वहाँ से आप ये पीडीएफ ले सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो हम लोग मल्टीप्लेक्सर, डीमल्टीप्लेक्सर एंड जो फ्लिप फ्लॉप है, इनकोडर डिकोडर कवर करेंगे। बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।